तो सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम मोलर्ता मोलल्ता और प्रतिशत्ता पर सवाल लेकर आए हैं जो कि नुमेरिकल क्वेश्चन है अक्सर एक्जाम में पूछे जाते हैं तो चलिए सिरुवात करते हैं देखो इसमें लिखा गया है कि 10 प्रतिशत एने ओएच के 200 ग् किजी तो सबसे पहले तो सबसे पहले तो सबसे के सब कि से लिया गया है और इसका क्या भी है तो देखो सबसे जैसे आपके पास यहाँ पर एक यह है अब यह मालू की यह एनुएच का विलियन है इसको थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं देखो यहाँ पर सवाल की कंडिशन अगर समझ में आ जाती है तो कोई भी संख्या बदल के भी दे दे देना तो सवाल बनता है ठीक है तो देख लेकिन इसमें एन-e-o-e-ch की मात्रा की गणना करनी है मतलव इसमें जो एन-e-o-e-ch मिलाया गया है इसका चित्र यहाँ पर बना लेते है कि यह दूसरा बीकर है ठीक हैं जिसमें यहाँपे एन-e-o-e-ch डाला गया क्या sodium hydroxide यह डाला गया है लेकिन कितने ग्राम डाला गय गया है कितने ग्राम डाला गया है यह हमें पता ही नहीं है लेकिन यह जरूर पता है कि इस विलियन का दस प्रतीशत तो इसका मतलब है कि एने वेच का जो प्रतीशत है वह कितना है दस प्रतीशत हमें यह दिया गया है कि एने वेच इस विलियन के अंदर दस प्रतीशत है लेकिन यह नहीं दिया गया है कि कितनी मात्रा में है तो प्रतीशत से हमें पता चल गया जैसे question exam में आएगा तो यहाँ पर प्रतीशत लिखा है न तो उससे आपको यह अंदाज लगा लेना कि यह प्रतिशत्ता का सवाल है, तो देखो, प्रतिशत्ता में क्या होगा, जैसे अगर हम इसको देखें, तो हमें जो दिया गया है, उसको लिखेंगे, सबसे पहले बड़े द्यान से समझेए, दिया है, क्या-क्या दिया गया है, द्यान से बताओ, कि विलियन की मात्रा दी गई है ना कि विलियन की मात्रा कितनी दी गई है 200 ग्राम विलियन है ना तो यहां पर आपको लिख देना है 200 ग्राम अब विले का प्रतिशत यानि प्रतिशत्ता दी गई है एने ओएच की तो एने ओएच एने ओएच की प्रतिशत्ता तो एने ओएच की जो प्रतिशत्ता दी गई है वो है 10 प्रतिशत्त और एने ओएच की मात्रा ज्याद करनी है यानि एने ओएच कौन है अंसर है विले है ना तो एने ओएच यानि विले की मात्रा जो है वो हमें ग्याद करनी है इसलिए यहां पे अपन प्रतिशत्ता का जो फॉर्मूला है वो लगा देगे तो प्रतिशत्ता वराबर क्या होता है विले की मात्रा या विले का भार या विले का द्रम्मान कुछ भी लग सकते हैं विले की मात्रा बटे विलेन की मात्रा यह प्रतिशत्ता का फॉर्मूला है मैंने आपको बताया है विलेन की मात्रा और गुडित कितना कर देना है 100 बताओ प्रतिशत्ता कितनी दी गई है 10 प्रतिशत्त तो प्रतिशत्ता के नीचे लिख लेना 10 इस के किने की मात्रा कितनी दी गई है वि ले की मात्रा ग्याद करना है आप चाहे तो इसे X भी मान सकते हैं विले की मात्रा और वटे, वीलेन की मात्रा कित्ति दी गई है? 200, और गुरित कितना है? 100, तो 2-0 से 2-0 कैंसल, तो यहां वटे में कुछ नही है, तो यह कर सकते हैं, तो तिरियाक गुणा हो जाएगा, वीले की मात्रा ही कम, वीले की मात्रा, विले की मात्रा ठीक है और बरावर में होगा 10 दोनी 20 क्योंकि 2 जीरो तो कैंसल हो गए थे तो 10 दोनी 20 ग्राम तो ये देखो विले की मात्रा हमें पता चल चुकी है कि 20 ग्राम है तो ये वाला सवाल अच्छे से हल कर लेना और आप नोट भी कर सकते हैं और आप नोटस में देखोगे तो इसके नोटस भी आपको प्रॉपर दिख जाएंगे तो PDF form में मैं आपको नोटस दे दूँगा जल्दी तो वहाँ पे भी है ये पूरा इसी तरीके से नोटस में है आपको इसके नोटस नहीं दिखा रहा हूँ यही आप नोट कर सकते हैं पूरा ज्यों करते हो अता एन एएच जो है एन एएच की मात्रा वो कितनी होगी बताओ एन एएच की मात्रा वो होगी 20 ग्राम ठीक है तो यह इसका आंसर हो जाएगा इसको अच्छी से नोट कर लो या स्क्रीन सॉट लेकर इसे नोट कर लेना इसके बाद हम लोग नेश्ट कोश्चन करेंगे